Good morning children, how are you all? Fine. Today we will teach English subject introduction V for vase. देखिए V for vase है ना, वास यानी क्या होता है, पॉट होता है। देखिए आप लोग जिसमें फ्लावर रखते हैं हम लोग उसको बोलते हैं V for vase, और V for violin भी होता है। ठीक है, मैंने यहाँ पे देखिए पहले से एक पिक्चर बना के रखा है और इंट्रोडक्शन लिखा है V for vase. ठीक है, डेट डाला है सेवन ट्वेल्व ट्वेंटी और यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट दोनों साइड में हमने क्या लिखा है, डॉट डाल के रखा है। ठीक है, आइए हम स्टार्ट करते लिखना, बहुत इजी है क्योंकि देखिए पहले क्या करना है, आपको एक स्लेंटिंग लाइन डालना है, फिर उसके बाद एक और स्लेंटिंग लाइन ऊपर से नीचे की ओर ले जाना है, सॉरी नीचे से ऊपर की ओर। V for violin, V for violin, V for violin, V for violin. इधर भी देखिए V for violin, V for violin, V for violin, V for violin, V for violin. Okay, ये आपका V for violin complete होता है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका my writing book, page number 41। Okay student, आइए देखते हैं ये है V for violin. देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पर पहले से ही डॉट बना हुआ दिया है, मैंने यहाँ पे क्लास वर्क लिखा है और यहाँ पे डेट डाला है सेवन ट्वेल्व ट्वेंटी। तो यहाँ पे जैसे पहले से डॉट बना हुआ है उसके ऊपर आपको ट्रेस करना है। ठीक है, देखिए पहले ये स्लेंटिंग लाइन बनाया है, फिर नीचे से ले जाते हुए ऊपर की ओर आपको फिर एक स्लेंटिंग लाइन बनाना है। ये हो गया V for violin, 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 V for violin. ठीक है, इस तरह आपको ये कंप्लीट करना है। फिर देखिए इधर से राइट साइड में देखिए trace the letter V and colour it. आपको यहाँ पे देखिए पहले से डॉट बना हुआ है, उसके ऊपर आपको ट्रेस करना है। जैसे देखिए मैंने कर रहा है, देखिए ये बन गया। अब इसमें आपको कलर करना है। फिर यहाँ पे बोल रहा है tick the picture that start with V. आपको यहाँ पे दो पिक्चर बने हुए दिख रहे होंगे, उसमें से वी लेटर कौन से पिक्चर से स्टार्ट होता है वो देखना। ये क्या है, जोकर है, तो ये जे से शुरू होता है और ये क्या है, वायलिन। देखिए यहाँ पे रखा है वायलिन, वी फॉर वायलिन, तो इसमें आपको टिक लगाना है इस तरह से। फिर क्या बोल रहा है, draw a circle around each V. आपको यहाँ पे बहुत सारे लेटर दिख रहे होंगे, उसमें से जो वी लेटर है उसमें आपको सर्कल करना है। जैसे ये है वी फॉर वायलिन, देखिए ऐसा शेप का कौन सा है, देखिए वी, तो वहां पे आपको ऐसा सर्कल करना है।
V for violin, V for violin, V for violin. Okay student, today's work complete. और नेक्स्ट है आपका, ये कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे बोल रहा है सर्कल द ऑड लेटर, है ना, आपको यहाँ पे सर्कल द ऑड लेटर करना है। जैसे यहाँ पे एन फॉर नेट लिखा है, तो यहाँ पे देखिए जिसमें एन फॉर नेट एक जैसे ही लेटर को, जिसमें से जो अलग होगा, आपको थ्री लेटर दिख रहे उसमें से एन लेटर के बजाय दूसरा लेटर है उसमें आपको सर्कल करना है। जैसे ये है ओ फॉर ऑरेंज और ये क्या है एन फॉर नेट और ये एन फॉर नेट, तो ओ फॉर ऑरेंज ऑड है, ये अलग है, तो इसमें आपको ऐसे सर्कल करना है। ठीक है, देखिए ये कौन सा है लेटर, एम फॉर मंकी, तो ये भी एम फॉर मंकी है, ये भी एम फॉर मंकी, और ये क्या है पी फॉर पेंसिल, तो इसमें आपको ऐसे सर्कल करना है, ऑड लेटर हो गया। ये क्या है Q for queen, what is this, this is R, तो आर में आपको सर्कल करना है, Q for queen and Q for queen. O for orange, तो O for orange and O for orange and this P for pencil, odd हो गया तो ऑड में आपको सर्कल करना है। फिर लास्ट लेटर है आपका पी, तो यहाँ पे देखिए, सॉरी यहाँ पे एस लिखना था, मैंने पी लिख दिया है जी, तो यहाँ पे देखिए ये एस और ये एस, तो ये है पी, तो इसमें आपको सर्कल करना है ऑड लेटर में। ओके, फिर लास्ट में आपका है राइम्स, न्यू राइम्स है, हम अपन न्यू राइम्स करेंगे इसमें, इस बार करेंगे मून। ठीक है, page number eleven, poem nine, page number eleven, moon, moon के बारे में करना है। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं। Poem nine, moon. I see the moon and the moon sees me, God bless the moon and God bless the me. फिर से रिपीट करते हैं, I see the moon and the moon sees me, God bless the moon and God bless me. Okay, ये पोयम को आपको रिपीट करना है बार बार। टुडे इज वर्क कंप्लीट बेटा, थैंक यू।